नमस्कार। प्रस्तुत है रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित उपन्यास गोरा का सातवां भाग। आगे बढ़ने के पहले जानते हैं कहानी अब तक। परेश बाबू के घर से जब गोरा निकला तो विनय भी उनके साथ हो लिया। गोरा विनय को देखकर भी अनदेखा कर रहा था। एक बार गोरा अगर विनय को डांट भी देता तो उसे तसल्ली हो जाती। वह चैन की सांस ले सकता था। पर आज पुरानी दोस्ती के आकाश पर काली घटा घिर आई है। एक और बात उसे शूल की भांति चुभ रही थी। परेश बाबू के घर पुराने परिचित की तरह उसे बैठे देखकर शायद गोरा को लग रहा होगा कि वह वहाँ हमेशा ही आता जाता है। परेश बाबू के परिवार के साथ संबंध को वह मूल्यवान समझता है, परंतु गोरा का बंधुत्व भी विनय के जीवन का अभिन्न अंग है। उसके बिना भी वह जीवन की कल्पना नहीं कर सकता। परंतु गोरा उसे छोड़कर आगे चला जाता है। दोनों की पुरानी दोस्ती में इतने बरसों के बाद आज व्याघात उपस्थित हुआ है। अगले दिन विनय फिर गोरा के घर पहुंचता है। इस बार गोरा विनय को आड़े हाथों लेता है और बहुत ही बेरुखी से उससे बातें करता है। गुस्से में फिर वह कहीं बाहर भी चला जाता है। विनय अनमना सा होकर उठता है। उसे लग रहा था कि गोरा उसे डांटेगा, फटकारेगा। उसने यह कभी नहीं सोचा था कि गोरा उसे अपने आप से इस तरह से दूर रखने का प्रयास करेगा। गोरा का सौतेला बड़ा भाई महिम विनय के पास आता है और उससे उसके सामने अपनी बेटी शशिमुखी के विवाह का प्रस्ताव रखता है। विनय पहले तो सकते में आ जाता है, लेकिन फिर यह सोचकर कि विवाह हो जाने पर गोरा उससे आत्मीयता के नाते अपने से दूर नहीं कर सकेगा, उसे विवाह की बात असंगत नहीं जान पड़ती है। खुश होकर वह गोरा से मिलने उसके घर निकलने ही वाला था कि रास्ते में परेश बाबू ने उसे अपने घर में बुला लिया और वहीं बातचीत में शाम हो गई। उन लोगों ने उसे अपने साथ उपासना गृह चलने का निमंत्रण दिया तो विनय भी उनके साथ हो लेता है। वहाँ गोरा विनय को इस परिवार के साथ देख लेता है, परंतु उसे फिर से अनदेखा करके आगे बढ़ जाता है। अब सुनते हैं आगे की कहानी। गोरा ने इन लोगों को देख लिया है, इसमें किसी को शक नहीं था, किंतु वह ऐसे भाव से तेजी से बढ़ गया मानो उसने उन्हें देखा ही न हो। गोरा के इस अशिष्टता के कारण विनय ने परेश बाबू के सम्मुख लज्जित होकर सिर झुका लिया, किंतु मन ही मन वह स्पष्ट समझ गया कि विनय को इस गुट में देखकर ही यूं विमुख होकर गोरा इतनी तेजी से चला गया है। अब तक उसके मन में जो एक आनंद प्रकाशित हो रहा था वह सहसा बुझ गया। विनय के मन का भाव और उसका कारण सुचारिता फौरन समझ गई और विनय जैसे बंधु के प्रति गोरा की इस ज्यादती और ब्रह्मों के प्रति उसकी इस अनुचित अवज्ञा से उसे गोरा पर फिर से क्रोध आ गया। गोरा का किसी तरह भी पराभव हो, उसका मन यही चाह उठा।
दोपहर को गोरा खाने बैठी तो आनंदमयी ने धीरे धीरे बात चलाई। आज सवेरे विनय आया था, तुमसे नहीं मिला? थाली पर से आंख उठाए बिना ही गोरा ने कहा, हाँ मिला था। बहुत देर तक आनंदमयी चुप बैठी रही। उसके बाद बोली, उसे रुकने को कहा था, किंतु वह अनमना सा होकर चला गया। गोरा ने फिर कोई उत्तर नहीं दिया। आनंदमयी ने कहा, उसके मन को न जाने कौन सा दुख है गोरा, उसे मैंने कभी ऐसा नहीं देखा, मुझे कुछ अजीब ही लग रहा है। गोरा चुपचाप खाता रहा। अत्यंत स्नेह के कारण ही आनंदमयी मन ही मन गोरा से थोड़ा डरती थी। अगर वह अपने मन की बात अपने आप उनसे न कहता तो वह उसे मजबूर नहीं करती थी। और कोई दिन होता तो वह इतने पर ही चुप हो जाती, किंतु उनके मन में आज विनय के लिए बड़ा दर्द था, इसीलिए उन्होंने फिर कहा, देखो गोरा, एक बात कहूँ, नाराज मत होना। भगवान ने अनेकों लोग बनाए हैं, लेकिन रास्ता सबके लिए एक नहीं बनाया। विनय तुम्हें प्राणों से बढ़कर स्नेह करता है, इसलिए तुम्हारी ओर से सब कुछ सह लेता है, लेकिन उसे तुम्हारे ही निर्दोषों पर चलना होगा। ऐसी जबरदस्ती करने का फल सुखकर नहीं होगा। गोरा ने कहा, माँ और थोड़ा दूध ला देना। बात यहीं खत्म हो गई। भोजन के बाद आनंदमयी चुपचाप तख्तपोश पर बैठकर सिलाई करने लगी। लक्ष्मणिया घर के किसी नौकर के दुर्व्यवहार की शिकायत करने में आनंदमयी की दिलचस्पी जगाने की बेकार चेष्टा करके फर्श पर लेटकर सो गई। चिट्ठी पत्री में गोरा ने बहुत सा समय बिता दिया। गोरा विनय पर नाराज है, आज सवेरे विनय यह स्पष्ट देख गया। फिर भी वह इस नाराजगी को मिटाने के लिए गोरा के पास न आए यह हो ही नहीं सकता। यही मानकर अपने सब कामों के बीच भी वह गोरा के पैरों की ध्वनि के लिए कान लगाए था। पर बड़ी देर तक विनय नहीं आया। गोरा लिखना छोड़कर उठने की सोच ही रहा था कि तभी महिम कमरे में आ गए। आते ही कुर्सी पर बैठकर बोले, शशिमुखी के ब्याह के बारे में क्या सोचा गोरा? इस बारे में कभी कुछ गोरा ने सोचा ही नहीं था, इसलिए अपराधी सा चुपचाप खड़ा रहा। पात्र का भाव बाजार में कितना बढ़ा हुआ है और इधर घर में रुपए पैसे की कितनी तंगी है। महिम ने यह सब बताकर गोरा को कुछ उपाय सोचने को कहा। गोरा सोचकर भी जब कोई हल न पा सका तब उन्होंने मानो इस चिंता कष्ट से उसे मुक्त करने के लिए विनय की बात चलाई। हालांकि इतना घुमा फिरा कर बात करने की कोई ज़रूरत नहीं थी, किंतु मुंह से महिम चाहे जो कहे, मन ही मन गोरा से डरते थे। इस प्रसंग में विनय की बात भी उठ सकती है, गोरा ने यह कभी स्वप्न में भी नहीं सोचा था। बल्कि गोरा और विनय ने तो यह तय कर रखा था कि वे विवाह न करके अपना जीवन देश के लिए न्यौछावर कर देंगे। इसलिए गोरा ने कहा, विनय क्यों ब्याह करेगा?
महिम बोले, क्या यही तुम लोगों का हिंदूपन है? हजार चुटिया रखो और तिलक लगाओ, साहिबी सिर पर चढ़कर बोलती है। शास्त्रों के अनुसार विवाह भी ब्राह्मण के लड़के का एक संस्कार है, यह तो जानते हो। आजकल के लड़कों की तरह महिम आचार भी नहीं तोड़ते और शास्त्र की दुहाई भी नहीं देते। होटल में खाना खाकर बहादुरी दिखाने को भी वह ठीक नहीं समझते और गोरा की तरह हमेशा श्रुति स्मृति को लेकर उलझते रहना भी वह स्वस्थ आदमी का लक्षण नहीं मानते। किंतु गोरा के सामने शास्त्र की दुहाई उन्हें देनी ही पड़ी। अगर दो दिन पहले यह प्रस्ताव आया होता तो गोरा उसे एक बारगी अनसुना कर देता, किंतु आज उसे ऐसा लगा कि यह बात एकदम उपेक्षा के योग्य नहीं है। कम से कम इस प्रस्ताव के कारण फौरन विनय के घर जाने का एक मौका तो मिल ही सकता है। अंत में उसने कहा, अच्छा विनय का क्या विचार है, जरा यह भी समझ लूं। महिम बोले, उसमें समझने को क्या है, वह तुम्हारी बात को किसी तरह नहीं टाल सकता, वह मान जाएगा, तुम्हारा कहना ही काफी है। उसी दिन सांझ को गोरा विनय के घर जा पहुंचा। आंधी के समान उसके कमरे में प्रवेश करके उसने देखा कि वहां कोई नहीं है। बैरा को बुलाकर पूछने से पता चला कि बाबू अठहत्तर नंबर वाले मकान में गए हैं। सुनकर गोरा का चित्त फिर विकल हो उठा, जिसके लिए आज सारा दिन गोरा का मन अशांत रहा। उस विनय को आजकल गोरा पर ध्यान देने की भी फुर्सत नहीं है। गोरा चाहे नाराज हो चाहे दुखित हो, विनय की शांति और चैन में उससे कोई रुकावट नहीं पड़ती। परेश बाबू के परिवार के विरुद्ध, ब्रह्म समाज के विरुद्ध गोरा का मन बिल्कुल विषाक्त हो उठा। मन में एक तीखा आक्रोश लेकर वह परेश बाबू के घर की ओर चला। उसका मन हुआ वहां कुछ ऐसी बात पैदा कर दे जिसे सुनकर उस ब्रह्म परिवार के लोग जलें और विनय पर भी तिलमिलाकर रह जाएं। उसने परेश बाबू के घर पहुंचकर सुना कि घर पर कोई नहीं है, सभी उपासना भवन गए हुए हैं। उसने क्षण भर के लिए सोचा कि शायद विनय न गया हो, शायद इसी समय वह गोरा के घर के लिए निकल गया हो। वह वहां और न रुका। अपनी स्वाभाविक आंधी की सी चाल से वह भवन की ओर चला। द्वार के पास पहुंचते ही उसने देखा कि विनय वरदा सुंदरी के पीछे उनकी गाड़ी में सवार हो रहा है। खुली सड़क के बीच बेशर्म होकर पराए घर की लड़कियों के साथ एक गाड़ी में बैठ रहा है। मूढ़, नागपाश में इतनी जल्दी इतनी आसानी से फंस गया। इस दोस्ती के लिहाज का अब कोई मतलब ही नहीं रहता। गोरा आंधी की तरह आगे बढ़ गया और गाड़ी के अंधेरे हिस्से में बैठा हुआ विनय चुपचाप रास्ते की ओर ताकता रह गया। वरदा सुंदरी ने समझा कि आचार्य का उपदेश विनय के मन पर असर कर रहा है, इसीलिए आगे उन्होंने कोई बात नहीं की।
रात को घर लौटकर गोरा अंधेरी छत पर व्यर्थ चक्कर लगाने लगा। उसे अपने ऊपर क्रोध आ रहा था। रविवार को उसने यूं व्यर्थ बीत जाने दिया। एक व्यक्ति के स्नेह के लिए, दुनिया के हर काम को बिगाड़ने के लिए तो गोरा इस दुनिया में नहीं आया था। विनय जिस रास्ते पर जा रहा है उससे उसे खींचते रहने की चेष्टा करना केवल समय नष्ट करना और अपने मन को तकलीफ देना है। इसलिए जीवन उद्देश्य के पथ पर विनय से यहीं अलग हो जाना होगा। जीवन में गोरा का एक ही मित्र है, उसी को छोड़कर वह अपने धर्म के प्रति अपनी सच्चाई प्रमाणित करेगा। जोर से हाथ झटक कर गोरा ने मानो विनय के साहचर्य को अपने चारों ओर से दूर हटा दिया। तभी छत पर पहुंचकर महिम हांफते हुए बोले, इंसान को अगर पंख न मिले तो तिमंजिले मकान बनवाए ही क्यों? जमीन पर चलने वाले मनुष्य आसमान में रहने की कोशिश करें तो आकाशचारी देवता इसे कैसे सहेंगे? विनय के पास गए थे? इसका गोरा ने सीधा जवाब न देते हुए कहा, विनय के साथ शशिमुखी का ब्याह नहीं हो सकेगा। महिम, क्यों? क्या विनय की मर्जी नहीं? गोरा, मेरी मर्जी नहीं है। हाथ नचाकर विनय ने कहा, वाह, एक नया फसाद खड़ा हुआ, तुम्हारी मर्जी नहीं, वजह क्या है जरा सुनूं? गोरा, मैंने अच्छी तरह समझ लिया है कि विनय के लिए हमारे समाज में बने रहना मुश्किल होगा। उसके साथ हमारे घर की लड़की का विवाह नहीं हो सकता। महिम, मैंने बहुत हिंदूपना देखा है, लेकिन ऐसा तो कभी नहीं देखा। तुम तो काशी भाटपाड़ा से भी आगे बढ़ गए। तुम तो भविष्य देखकर विधान देते हो। किसी दिन मुझसे भी कहोगे कि सपने में देखा कि तुम क्रिश्चियन हो गए, गोबर खाकर फिर जात में आना होगा। काफी बकबक करने के बाद महिम ने फिर कहा, लड़की को किसी मूर्ख के गले में तो बांध नहीं सकता, और जो पढ़ा लिखा लड़का होगा वो समझदार होगा, जो बीच बीच में शास्त्र का उल्लंघन करेगा। इसके लिए उसमें बहस करो, उसे गाली दो, किंतु ब्याह रोककर मेरी लड़की को सजा क्यों देते हो? तुम हर बात ही उल्टी सोचते हो। महिम ने नीचे उतरकर आनंदमयी से कहा, माँ तुम जरा गोरा को संभालो। घबराकर आनंदमयी ने पूछा, क्या हुआ? महिम, शशिमुखी के साथ विनय के ब्याह की बात एक तरह से पक्की करके आया था। गोरा को भी राजी कर लिया। इस बीच गोरा ने अच्छी तरह समझ लिया कि विनय में उसके जैसा हिंदूपन नहीं है। विनय पराशर की राय से उसकी राय कभी कभी थोड़ी उन्नीस बीस हो जाती है, इसीलिए गोरा अड़ गया है। अड़ने पर वह कैसा अड़ता है यह तो तुम जानती ही हो। कलयुग के जनक ने अगर प्रण किया होता कि जो टेढ़े गोरा को सीधा करेगा उसी को सीता देंगे, तो श्री रामचंद्र कुंवारे ही रह जाते, यह मैं शर्त लगाकर कह सकता हूँ। मनु पराशर की इस दुनिया में वह तुम्ही को एक मानता है। अब तुम ही जाकर उबारो कि लड़की का कल्याण हो सकता है या नहीं, ढूंढने पर भी ऐसा पात्र नहीं मिलेगा।
छत पर गोरा के साथ जो कुछ बातचीत हुई थी, महिम ने उसका पूरा खुलासा सुना दिया। विनय से गोरा का विरोध और गहरा हो गया है, यह जानकर आनंदमयी का मन अत्यंत उद्विग्न हो उठा। ऊपर जाकर आनंदमयी ने देखा कि गोरा छत पर टहलना छोड़कर कमरे में एक कुर्सी पर जा बैठा है और दूसरी कुर्सी पर पैर फैलाकर किताब पढ़ रहा है। एक कुर्सी को पास खींचकर आनंदमयी भी बैठ गई। गोरा ने कुर्सी पर से पैर हटा लिया और सीधे बैठते हुए आनंदमयी के चेहरे की ओर देखने लगा। आनंदमयी ने कहा, बेटा गोरा, मेरी एक बात याद रखना, विनय से झगड़ा मत करना, मेरे लिए तुम दोनों दो भाई हो, तुम्हारे बीच फूट पड़ जाएगी तो मुझसे सहा नहीं जाएगा। गोरा बोला, बंधु ही अगर बंधन काटेगा तो उसके पीछे पीछे भागने में मुझसे समय नष्ट नहीं किया जाएगा। आनंदमयी ने कहा, मैं नहीं जानती कि तुम दोनों के बीच क्या घटा है, किंतु विनय तुम्हारा बंधन काटना चाहता है। इस बात पर अगर तुम विश्वास करते हो तो फिर तुम्हारी दोस्ती में क्या असर है? गोरा, माँ मुझे सीधा रास्ता पसंद है, जो दोनों तरफ बनाए रखना चाहते हैं उनके साथ मेरी नहीं निभती। जिनका स्वभाव ही दो नाव पर पैर रखने का है, उसको मेरी नाव पर से तो पैर हटाना ही पड़ेगा। इसमें चाहे मुझे तकलीफ हो चाहे उसे तकलीफ हो। आनंदमयी, हुआ क्या है यह तो बताओ। वह ब्रह्म लोगों के घर जाता है, यही उसका अपराध है ना? गोरा, बहुत सी बातें हैं माँ। आनंदमयी, हुआ करे बहुत सी बातें, लेकिन मेरी एक बात सुन लो गोरा, हर मामले में तुम इतने जिद्दी हो कि जिसे पकड़ते हो उसे तुमसे कोई छुड़ा नहीं सकता। फिर विनय के बारे में ही तुम ऐसे ढीले हो। तुम्हारा अविनाश अगर गुट छोड़ना चाहता तो क्या तुम उसे सहज ही छोड़ देते? वह तुम्हें बंधु कहता है, क्या इसीलिए तुम्हारे और सब साथियों से वह कमतर हो गया? गोरा चुपचाप सोचने लगा। आनंदमयी की इस ताड़ना से अपने मन की स्थिति उसके सामने साफ हो गई। अब तक वह समझ रहा था कि वह कर्तव्य के लिए दोस्ती का बलिदान करने जा रहा है। अब उसने स्पष्ट देखा कि बात ठीक इसके विपरीत है। उसकी दोस्ती के अभिमान को ठेस लगी है, इसलिए विनय को वह दोस्ती की सबसे बड़ी सजा देने को उद्यत हुआ है। मन ही मन वह जानता था कि विनय को बांधे रखने के लिए मित्रता ही काफ़ी है और किसी तरह की कोशिश दोस्ती का अपमान होगा। उसकी बात गोरा के मन को छू गई है। इसका भान होते ही आनंदमयी और कुछ कहे बिना उठकर धीरे धीरे जाने लगी। सहसा गोरा भी तेजी से उठा और खूंटी पर से चादर उतारकर कंधे पर डाल दी। आनंदमयी ने पूछा, कहीं जा रहे हो गोरा? गोरा ने कहा, विनय के घर जा रहा हूँ। आनंदमयी, खाना तैयार है, खाकर जाना। गोरा, मैं विनय को पकड़ के लाता हूँ, वह भी यहीं खाएगा। और कुछ न कहकर आनंदमयी नीचे की ओर चली। सीढ़ी पर पैरों की ध्वनि सुनकर सहसा रुककर बोली, वह तो विनय आ रहा है।
विनय को देखते ही आनंदमयी की आंखें छलछला उठी। उन्होंने स्नेह से विनय के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, विनय बेटा, खाना तो नहीं खाया ना तुमने? विनय ने कहा, नहीं माँ। आनंदमयी, तुम्हें यहीं भोजन करना होगा। एक बार विनय ने गोरा की मुंह की ओर देखा। गोरा ने कहा, बड़ी लंबी उम्र है विनय तुम्हारी, मैं तुम्हारे यहाँ ही जा रहा था। आनंदमयी का हृदय हल्का हो गया, वह तेजी से उतर गई। कमरे में आकर दोनों बैठे तो गोरा ने यूं ही वार्तालाप शुरू करने को कुछ बात उठाते हुए कहा, जानते हो, अपने साथियों के लिए एक बहुत अच्छा जिम्नास्टिक मास्टर मिल गया है, सिखा भी अच्छा रहा है। मन के भीतर दबी बात सामने लाने का साहस अभी किसी को नहीं था। दोनों जब खाने बैठ गए तब उनकी बातचीत के ढंग से आनंदमयी जान गई कि अभी तक उनके बीच का खिंचाव बिल्कुल खत्म नहीं हुआ है, दुराव अभी भी बाकी है। बोली, विनय रात बहुत हो गई है, आज तुम यहीं सो रहना, मैं तुम्हारे घर सूचना भिजवाए देती हूँ। विनय ने चकित होकर गोरा के चेहरे की ओर देखते हुए कहा, खा पी कर राह चलने का नियम नहीं है, तो फिर आज यहीं सोया जाएगा। भोजन करके दोनों मित्र छत पर आकर चटाई बिछाकर बैठ गए। भादो जा रहा था। शुक्ल पक्ष की चांदनी आकाश में छिटकी हुई थी। हल्के सफेद बादल मानो जिंद के हल्के झोंके से बीच बीच में चांद पर जाकर घूंघट करते, फिर धीरे धीरे उड़कर चले जाते। चारों ओर दिगंत तक छोटी बड़ी ऊंची नीची छतों की श्रेणी प्रकाश छाया में और कभी-कभी पेड़ों के शिखर के साथ मिलती हुई मानो किसी कवि की कल्पना की तरह फैली हुई थी। गिरजाघर की घड़ी में ग्यारह बजे कुल्फी वाला अपना आज का आखिरी हाँक लगाकर चला गया। गाड़ियों का शोर धीमा पड़ गया। गोरा की गली में किसी के जागने का कोई चिन्ह नहीं था। केवल पड़ोसी के अस्तबल के काठ के फर्श पर घोड़े की टाप का शब्द कभी-कभी सुनाई पड़ जाता या कोई कुत्ता भौंक उठता था। बहुत देर तक दोनों चुप रहे। फिर विनय ने पहले कुछ सकुचाते हुए और फिर बड़ी तेजी से अपने मन की बात कह डाली। भाई गोरा, मेरा हृदय भर उठा है। मैं जानता हूँ कि इन सब बातों की ओर तुम्हारा ध्यान नहीं है, किंतु तुम्हें कहे बिना रहा भी नहीं जाता। भला बुरा कुछ भी नहीं समझ पा रहा हूँ, किंतु इतना निश्चय है कि यहाँ कोई चालाकी नहीं चलेगी। किताबों में बहुत कुछ पढ़ा है और इतने दिनों से यही सोचता आया हूँ कि मैं सब जानता हूँ। जैसे तस्वीरों में पानी देखकर सोचता रहता था कि तैरना बहुत आसान है, किंतु आज पानी में उतरकर पल भर में ही पता चल गया कि यह हंसी खेल नहीं है।
यूं कहकर विनय अपने जीवन के इस नए आश्चर्य के उदय को यत्नपूर्वक गोरा के सामने प्रकट करने की कोशिश करने लगा। वह कहने लगा, आजकल उसके लिए जैसे दिन और रात में कहीं कोई दूरी नहीं है, सारे आकाश में कहीं कोई जगह सूनी नहीं है, सब कुछ पूर्ण रूप से भर गया है। जैसे वसंत ऋतु में शहद का छत्ता शहद से भरकर फटने लगता है, वैसे ही। पहले इस चराचर विश्व का बहुत सा हिस्सा उसके जीवन के बाहर ही पड़ा रहता था, जिनसे उसका मतलब था उतनी पर ही उसकी नज़र पड़ती थी, किंतु आज वह पूरा का पूरा उसके सामने है। वह पूरा उसे स्पर्श करता है, पूरा एक नए अर्थ से भर उठा है। वह नहीं जानता कि धरती को वह इतना प्यार करता है, आकाश ऐसे अचरज से भरा पड़ा है, प्रकाश ऐसा अपूर्व होता है, सड़क पर अपरिचित यात्रियों का आना जाना भी इस गंभीर भाव से सच है। उसकी इच्छा होती है कि इस संपूर्णता के लिए वह कुछ उद्यम करे, अपनी सारी शक्ति को आकाश के सूर्य की भांति वह संसार के अनवरत उपयोग में लगा दे। सारी बातें विनय किसी विशेष व्यक्ति के संबंध में कह रहा है ऐसा नहीं जान पड़ा। मानो वह किसी का नाम जुबान पर नहीं ला सकता, कोई आभास देने में भी सकुचा जाता है। यह जो चर्चा वह कर रहा है, इसमें भी वह जैसे अपने को किसी के प्रति अपराध अनुभव करा रहा है। यह चर्चा अन्याय है, यह अपमान है, किंतु आज इस सूनी रात में निस्तब्ध आकाश के नीचे बंधु के पास बैठकर इस अन्याय से वह किसी तरह अपने आप को रोक नहीं सका। कैसा है यह चेहरा? प्राणों की दीप्ति उसके कपोलों की कोमलता के बीच इतनी सुकुमारिता से चमक उठती है। हंसने पर उसका अंतःकरण मानो अद्भुत आलोक सा फूट पड़ता है। ललाट पर कैसी बुद्धि झलकती है और घनी भवों की छाया के नीचे दोनों आंखें कैसे अवर्णीय, और दोनों हाथ मानो कह रहे हों कि सेवा और प्रेम की सुंदरता को सार्थक करने के लिए सदा प्रस्तुत हैं। विनय अपने जीवन और यौवन को धन्य मानता है। आनंद से मानो उसका हृदय फूला नहीं समा रहा है। पृथ्वी के अधिकतर लोग जिसे देखे बिना ही जीवन बिता देते हैं, विनय उसे यूं आंखों के सामने मूर्त होता देख सकेगा, इससे बड़ा आश्चर्य और क्या हो सकता है। लेकिन यह कैसा पागलपन है, अनुचित बात है। हुआ करे अनुचित, अब उससे और नहीं संभलता। अगर यही धारा उसे किसी किनारे लगा दे तो ठीक है, अगर बहा दे या डुबा ही दे तो क्या उपाय है। मुश्किल तो यही है कि उद्धार की इच्छा भी नहीं होती। इतने दिनों के संस्कार और परिस्थितियाँ सब भुलाकर चलते जाना ही मानो जीवन का सार्थक लक्ष्य है।
गोरा चुपचाप सुनता रहा। इसी छत पर, ऐसे ही निर्जन चांदनी रात में और अनेकों ही बार दोनों में बहुत सी बातें हुई हैं। साहित्य की, जमाने की, संसार कल्याण के कितनी ही चर्चाएं, आगत जीवन के बारे में दोनों के कितने ही संकल्प, लेकिन ऐसी बात इसके पहले कभी नहीं हुई। मानव हृदय का इतना बड़ा सत्य, ऐसा प्रकाश गोरा के सामने कभी नहीं आया। इन सारे क्रियाकलाप को वह इतने दिनों से कविता का खिलवाड़ कहकर उसकी पूर्णतः उपेक्षा करता आया है। आज उसे इतना पास देखकर वह उसको और अस्वीकार न कर सका। इतना ही नहीं, उसके वेग ने गोरा के मन को हिला दिया। उसकी पुलक उसके सारे शरीर में बिजली की सी लहक गई। उसके यौवन के किसी अगोचर अंश का पर्दा पल भर के लिए हवा से उड़ गया और अनेक दिनों से बंद उस स्थान में शरद रजनी की चांदनी प्रवेश करके माया का विस्तार करने लगी। न जाने कब चंद्रमा छतों के पीछे छिप गया। फिर पूर्व की ओर सोए हुए शिशु की मुस्कुराहट लेकर हल्के से प्रकाश का आभास हुआ। इतनी देर के बाद विनय का मन हल्का हुआ तो एक झकझोर ने उसे ग्रास लिया। थोड़ी देर चुप रहकर वह बोला, मेरी यह सब बातें बड़ी ओछी लगेंगी तुम्हें। तुम मन ही मन शायद मेरा मजाक भी उड़ा रहे हो, लेकिन क्या करूं, कभी तुमसे कुछ छिपाया नहीं, आज भी कुछ नहीं छुपा रहा हूं, तुम समझो या न समझो। गोरा ने कहा, विनय मैं यह सब बातें ठीक ठीक समझता हूँ ऐसा तो नहीं कह सकता। अभी दो दिन पहले तक तुम भी कहाँ समझते थे, और जीवन के कामकाज के बीच आज तक यह सब आवेग और आवेश मेरी नज़र में छोटी सी चीज़ थी। इनकी शक्ति और गंभीरता से मेरा सामना नहीं हुआ था, इसीलिए ये मुझे सारहीन और छलना सी लगी है। लेकिन तुम्हारी इतनी बड़ी उपलब्धि को मैं आज झूठ कैसे कह दूं? असल बात यह है कि जो आदमी जिस क्षेत्र में है उस क्षेत्र के बाहर की सच्चाई यदि उसके निकट छोटी न बनी रहे तो वह काम ही नहीं कर सकता। इसीलिए नियमतः दूर की चीज़ें मनुष्य को छोटी नज़र आती हैं। सब सत्यों को ईश्वर एक सा प्रत्यक्ष करके उसे आफत में नहीं डालता। हमें कोई एक पक्ष चुनना ही होगा, सब कुछ एक साथ जकड़ लेने का लोभ छोड़ना ही होगा, नहीं तो सच्चाई हाथ नहीं आएगी। तुम जहाँ खड़े होकर सत्य की जिस मूर्ति को प्रत्यक्ष देखते हो, मैं वहीं उस मूर्ति का अभिवादन करने नहीं जा सकूंगा। उससे मेरे जीवन का सत्य नष्ट हो जाएगा। वह या तो इधर हो या उधर। विनय बोला, यानी या तो विनय हो या गोरा। मैं अपने को पल भर लेने के लिए निकला हूँ और तुम अपने को त्याग देने के लिए।
खींचकर गोरा ने कहा, विनय, तुम मुंह जबानी किताबें लिखना शुरू मत करो। तुम्हारी बात सुनकर एक बात मैं स्पष्ट समझ गया हूँ। तुम अपने जीवन में आज बहुत ही प्रबल सत्य के सामने खड़े हो, उसे टाल नहीं सकोगे। सत्य की उपलब्धि हो जाने से अगर आगे आत्मसमर्पण करना ही होगा तो दूसरा मार्ग नहीं है। मैं जिस क्षेत्र में हूँ, उस क्षेत्र के सत्य को मैं भी एक दिन ऐसे ही पालूं, यही मेरी आकांक्षा है। इतने दिनों तक तुम किताबी प्रेम का परिचय पाकर ही संतुष्ट थे। मैं भी किताबी स्वदेश प्रेम ही जानता हूँ। आज तुम्हारे सामने जब प्रेम प्रत्यक्ष हुआ है, तभी तुम जान सके कि किताबी ज्ञान से वह कितना अधिक सत्य है। वह तुम्हारे चराचर जगत पर छा गया है और तुम कहीं भी उससे छुटकारा नहीं पा रहे हो। मेरे सामने जिस दिन स्वदेश प्रेम ऐसे ही सर्वांगीण भाव से प्रत्यक्ष हो जाएगा, उस दिन मेरे भी बचाव का रास्ता न रहेगा। उस दिन वह मेरा जीवन धन, मेरा हाड़ मांस मज्जा, मेरा आकाश प्रकाश, मेरा सब कुछ अनायास खींच कर ले जा सकेगा। स्वदेश की वह सत्य मूर्ति कैसी विस्मय भरी सुंदर, सुनिश्चित और सुगोचर है। उसका आनंद और उसकी वेदना कितनी प्रचंड प्रबल है, जो पल भर में जीवन मरण को बाढ़ की तरह बहा ले जाती है। आज यह तुम्हारी बात सुनकर मन ही मन थोड़ा बहुत अनुभव कर पा रहा हूँ। तुम्हारे जीवन की यह उपलब्धि आज मेरे जीवन को ललकार रही है। तुमने जो पाया है उसे मैं कभी समझ सकूंगा या नहीं यह तो नहीं जानता, किंतु मैं जो पाना चाहता हूँ मानो उसका आस्वाद तुम्हारी मार्फत थोड़ा थोड़ा पा सका हूँ। कहते कहते चटाई छोड़कर गोरा उठ खड़ा हुआ और छत पर टहलने लगा। पूर्व में उषा का आभास मानो उसे एक वेद वाक्य सा लगा, मानो प्राचीन तपोवन से एक वेद मंत्र उच्चारित हो उठा। उसके शरीर में रोमांच हो आया। उसे ऐसा लगा उसके प्राण, चेतना, शक्ति मानो पूर्णतः एक परम आनंद में जा मिले हैं। जब गोरा अपने आप में लौट आया तब सहसा बोला, विनय, तुम्हें इस प्रेम को भी पार करके आना होगा। मैं कहता हूँ वहीं रुक जाने से नहीं चलेगा। मेरा आह्वान जिस महाशक्ति ने किया है वह जितना बड़ा सत्य है यह मैं तुम्हें एक दिन दिखाऊंगा। आज मेरा मन भारी आनंद से पूरित है। अब मैं तुम्हें किसी और के हाथ में नहीं छोड़ सकूंगा। चटाई छोड़कर विनय उठ गया और गोरा के पास जाकर खड़ा हुआ। गोरा ने एक अपूर्व उत्साह से उसे दोनों बाहों से घेर कर गले लगाते हुए कहा, भाई विनय, हम मरेंगे तो एक ही मौत मरेंगे। हम दोनों एक हैं, कोई हमें अलग नहीं कर सकेगा, कोई बांध नहीं सकेगा। गोरा के इस गहन उत्साह का वेग विनय के हृदय को और भी तरंगित करने लगा।
उससे कुछ कहे बिना उसने अपने आप को गोरा के इस उत्साह के प्रति सौंप दिया। गोरा और विनय दोनों चुपचाप साथ साथ टहलने लगे। पूर्व का आकाश लाल हो उठा। गोरा ने कहा, भाई अपनी देवी को देखता हूँ तो सौंदर्य के बीच नहीं, वहाँ तो अकाल है, दरिद्र है, दुख है, अपमान है। वहाँ प्रार्थना गाकर फूल चढ़ाकर पूजा नहीं होती, वहाँ प्रेरणा देकर लहू बहाकर पूजा करनी होगी। मुझे तो सबसे बड़ा आनंद यही जान पड़ता है कि वहाँ सुख में मग्न होने को कुछ नहीं है। वहाँ अपने ही सहारे पूरी तरह जागृत रहना होगा, सब कुछ देना होगा। वहाँ मधुरता नहीं है, वहाँ एक दुर्जय दुस्सहाय आविर्भाव है, निष्ठुर है, भयंकर है। उसमें एक ऐसी झनकार है जिसमें सातों स्वर एक साथ बज उठने से ही तार टूट जाते हैं। उसके स्मरण से ही मेरा मन उल्लास से भर उठता है। मुझे जान पड़ता है कि यही पुरुष का आनंद है, यही जीवन का तांडव नृत्य है। मैं लाल प्रकाश के एक बंधन मुक्त ज्योतिर्मय भविष्य को देख पाता हूँ। आह, इस मोह को भी देख रहा हूँ। देखो, मेरे हृदय के भीतर कौन डमरू बजा रहा है। विनय ने कहा, भाई गोरा, मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगा, किंतु तुमसे इतना कहता हूँ कि मुझे कभी दुविधा में मत रहने देना। एकदम भाग्य की तरह कठोर होकर मुझे खींचे लिए जाना। हम दोनों का रास्ता एक है, लेकिन दोनों की शक्ति तो बराबर नहीं है। गोरा ने कहा, हमारी प्रकृतियाँ अलग अलग हैं, लेकिन एक बहुत गहरा आनंद हमारी भिन्न प्रकृतियों को एक कर देगा। जो प्रेम तुम्हारे मेरे बीच है, उससे भी बड़ा प्रेम हमें एक कर देगा। जब तक वह प्रेम प्रत्यक्ष नहीं होगा, तब तक हम दोनों के बीच पग पग पर टकराहट, विरोध, अलगाव होता रहेगा। फिर एक दिन हम सब कुछ भुलाकर, अपना अलगाव, अपना बंधुत्व भी भूलकर, एक बहुत बड़े विशाल प्रचंड आत्म परिहास के द्वारा, अटल शक्ति के द्वारा एक हो जाएंगे। वह कंठित आनंद ही हमारे बंधुत्व की चरम उपलब्धि होगी। गोरा का हाथ पकड़ते हुए विनय बोला, ऐसा ही हो। गोरा ने कहा, लेकिन जब तक तुम्हें मैं दुख देता रहूं, मेरे अत्याचार तुम्हें सहने होंगे, क्योंकि अपने बंधुत्व को ही मैं जीवन का अंतिम उद्देश्य नहीं मान सकूंगा। किसी भी तरह उसी को बचाते रहने की कोशिश करके उसका अपमान नहीं करूंगा। इससे अगर दोस्ती टूट जाए तब तो कोई उपाय नहीं है, लेकिन अगर रहे तभी उसकी सार्थकता है। इसी समय पैरों की आवाज़ सुनकर दोनों चौंक कर पीछे मुड़कर देखे तो आनंदमयी छत पर आ रही थी। उन्होंने दोनों के हाथ पकड़कर खींचकर उन्हें नीचे ले जाते हुए कहा, चलो जाकर कमरे में सो। दोनों ने कहा, अब क्या नींद आएगी माँ? आएगी, कहकर आनंदमयी ने दोनों को बिस्तर पर पास पास लिटा दिया और सिरहाने बैठकर पंखा झलने लगी। विनय ने कहा, माँ, तुम्हारे पंखा झलते रहने से तो हमें नींद ही नहीं आएगी। आनंदमयी बोली, कैसे नहीं आएगी? देखूं, मैं चली गई तो तुम लोग फिर से बेकार की बहस करने लगोगे, वह नहीं होने दूंगी। दोनों के सो जाने पर चुपके से आनंदमयी कमरे के बाहर चली गई। उन्होंने सीढ़ियों से उतरते हुए देखा कि महिम ऊपर जा रहा है। उन्होंने कहा, अभी नहीं, सारी रात वे लोग सोए नहीं, मैं अभी अभी उन्हें सुलाकर आ रही हूँ। महिम ने कहा, वाह रे, इसी को कहते हैं दोस्ती। ब्याह की कोई बात हुई या नहीं, तुम्हें कुछ पता है? आनंदमयी, पता नहीं। महिम, जान पड़ता है कुछ न कुछ तय हो गया है। उनकी नींद कब टूटेगी? ब्याह जल्द न हुआ तो कई मुश्किलें आ खड़ी हो सकती हैं। हंसकर आनंदमयी ने कहा, उनके सो जाने से ऐसी कोई बड़ी मुश्किल नहीं खड़ी होगी, वे लोग आज ही किसी समय जाग जाएंगे। वरदा सुंदरी ने परेश बाबू से पूछा, तुम सुचारिता का विवाह नहीं करोगे? शेष कहानी अगले भाग में। रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा रचित गोरा में मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगला भाग लेकर जल्द उपस्थित होंगे। धन्यवाद।